युक्रेन के मामले में वो कहावत एक दम सही बैठती है कि सर मुडाते ही पढ़ने लगे ओले कुछ ऐसा ही हाल युक्रेन का है युक्रेन पिछले एक साल से नीदरलेंड और डेन्मार्क से अमेरिकी लड़ाकु जेट्स F-16 का इंतजार कर रहा था युक्रेन को ये उम्मीद थी कि F-16 आने के बाद वो आस्मान में रूसी सीना का तगड़ा बंदोबस्त कर देगा लेकिन F-16 मिलने के बाद ऐसा हुआ नहीं लेकिन अब उल्टा युक्रेन को एक बहुत बड़ा जट का लगा है दरसल हमने अपनी एक रिपोर्ट में पहले बताया था कि युक्रेन की एक बेवगूफी की वज़ा से रूस को युक्रेनी F-16 जेट्स की लोकेशन पता लग गई थी और उसके बाद रूस ने एक हैंगर पर ताबर तोड हमले किये थे जिसके बाद रूसी डिफेंस मिलिटरी ने ये दावा किया था कि उसने इस हमले में युक्रेन के F-16 तबह कर दिये है लेकिन अब युक्रेन की तरफ से भी इस बात को कबूल कर लिया गया है कि उसका एक F-16 फाइटर जेट्स धेर हो चुका है दरसल रूस के हवाई हमले के दौरान युक्रेन का F-16 जेट क्रेश हो गया है जिसमें जेट का मुख्य पाइलिट ओलेक्सी मेस जिसे मूनफिश के नाम से जाना जाता था वो मारा गया है और इस बात को खुद युक्रेनी सेना ने कबूल कर लिया है दरसल इस क्रेश को लेकर दो रिपोर्ट सामने आई है वाल स्रीट जनरल ने कहा कि युक्रेनी पाइलिट की गलती की वज़ा से F-16 क्रेश हुआ है लेकिन CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में युक्रेनी सेना के सूत्र का हवाला देते हुए कहा कि युक्रेन को ये नहीं लगता कि पाइलिट की गलती की वज़ा से ये जेट क्रेश हुआ है ये जेट युक्रेन के खिलाफ रूस द्वारा किये गए अभी तक के सबसे बड़े हवाई हमले को विफल करने के दौरान क्रेश हुआ है हाला कि जेट कैसे क्रेश हुआ अभी इस बात की जाच चल रही है और इंटरनेशनल एक्सपर्स भी इस पूरी जाच में सहयोग करने के लिए युक्रेन जाएंगे लेकिन बड़ी बात ये है कि जेट के मुख्य पाइलेट मून फिश की मौद युक्रेन के लिए एक बहुत बड़ा जटका है क्योंकि एफ-16 उड़ाने के लिए चंद युक्रेनी पाइलेटों को ट्रेनिंग दी गई है और उन में से एक पाइलेट का विकेट किर चुका है वहीं दूसरी तरफ युक्रेनी राश्रपती वॉलदमिर जलेंस्की का कहना है कि युक्रेनी एर फोर्स ने एफ-16 का इस्तेमाल, रूसी मिसाइल और ड्रोन्स को चिन हिद करने के लिए किया था बड़ी बात यह है कि जलेंस्की ने पहली बार अपने इस बयान में एफ-16 की तैनाती की बाद स्वीकारी है और युक्रेन के लिए एफ-16 गेम चेंजर साबित हो सकते थे क्योंकि रूसी सेना लगातार आस्मान से युक्रेन के बिजली घरों और दूसरे जरूरी इंफरस्ट्रक्चर पर हमले कर रही थी जिनका तोड युक्रेन के पास नहीं था वहीं दूसरी तरफ एफ-16 क्रैश होने को लेकर युक्रेन की एयर कमांड ने भी एक बयान जारी किया है जिसमें उसने कहा कि 26 अगस 2024 को युक्रेनी पाइलिट ओलेक्सी मैस की मौत हो गई थी लेकिन उससे पहले उसने तीन रूसी क्रूज मिसाईलों और एक ड्रोन को मार गिराया था ये रूस के युक्रेन पर सीधे मिसाईल और ड्रोन को नाकाम करने का हिस्सा था हालकि शुरुआत में इस क्रेश एरक्राफ्ट को F-16 का नाम नहीं दिया गया था लेकिन बाद में युक्रेन के जनरल स्टाफ ने इसे F-16 का नाम दिया और कहा था कि इस तरह के एरक्राफ्ट ने चार रूसी क्रूज मिसाईलों को इसी दोरान मार गिराया था लेकिन अमेरिकी अखबार वाल स्ट्री जनरल ने इस क्रेश को ले कर एक बहुत बड़ा खुलासा किया था अखबार का कहना है कि शुरुआती रिपोर्ट से इस बात की तरफ इशारा करती है कि F-16 दुश्मन की आग दोरा क्रेश नहीं हुआ संभवता ये क्रेश पाइलेट की गलती हो सकती है क्रेश पाइलेट नहीं हुआती है क्रेश बड़ा रहा है